हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing very good and fine. So this side Priyanka Khanna, your educator. बच्चों, जैसे कि हमारे काउंसलिंग के सेशंस चल रहे हैं, हमारे स्टूडेंट्स के अंदर ये बहुत ज़्यादा क्यूरोसिटी है जानने की कि हमारे कितने मार्क्स पे कितने रैंक आने की लाइक क्या मिल सकता है, हमें क्या रैंक है हमारी, है ना। सो, ये आपको जानना भी बहुत इंपॉर्टेंट है एज वेल। साथ ही साथ वीडियो को स्टार्ट करने के पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आपको लगातार नोटिफिकेशन मिलेगा। कोई भी न्यू वीडियोस आएगी जो आप सबके लिए बहुत ही हेल्पफुल है, उसकी नोटिफिकेशन आपको जल्द मिल जाएगी, है ना। सो स्टार्ट करते हैं marks versus rank NEET 2022 कि कितने मार्क्स पे क्या रैंक आपकी आएगी, ये हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। सो, बच्चों, हम बात करें अगर क्या अगर आपका स्कोर है 720 से लेके 701, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि अगर स्टूडेंट आपका स्कोर है 720 मार्क्स से 701 तक आपका अगर स्कोर है 1 तक, तो आपकी रैंक कहाँ पे कहाँ लाई करेगी, 1 से लेके 48 रैंक तक। क्लियर स्टूडेंट? कि कभी कभी यही होता है ना कि हमारी इतने मार्क्स आए तो हम किस जगह पे, किस बॉर्डर पे हम आ रहे होंगे। सो, बच्चों, अगर आपके 720 से 701 अगर आपके मार्क्स हैं तो आप 1 से लेके 48 रैंक तक के बीच में लाई करेंगे। क्लियर? नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं 700 से 690 तक की, अगर आपके इतने मार्क्स हैं तब आपको क्या रैंक क्या आएगी आपकी, सो 49 से 400 तक की रैंक में आप स्टैंड करते हो, ठीक है। 690 से 671, ठीक है, 690 से अगर 671 तक का आपके मार्क्स हैं तो आपकी रैंक क्या होगी, 400 से लेके 1500, आप देख भी सकते हैं। 671 से अगर आपके 661 तक अगर मार्क्स हैं तो आपके 1500 से लेके 2500। इसी तरीके से बच्चों अगर 661 से 650 है तो कितनी होगी, 2500 से लेके 4500 तक की रैंक आपकी आएगी, ठीक है। सो, बच्चों ये बेसिकली क्या है, ये एक ऐसा डेटा है जो आपको ये बता रहा है कि जितने मार्क्स आपके ज़्यादा आएंगे उतनी रैंक आपकी कम आएगी, ठीक है। बट ऑब्वियसली बात है ये, तो 720 से लेके अगर 701 आपके अगर मार्क्स हैं, इसके बीच में अगर मार्क्स हैं तो आपकी रैंक कहाँ पे लाई करेगी, 1 से लेके ऑलमोस्ट 50 48 तक की लाई करेगी। क्लियर? सो इसी तरीके से आप देखते जाइए, जैसे जैसे मार्क्स बढ़ते जा रहे हैं आपकी रैंक भी क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है। 8000 यहाँ पे हुए, यहाँ पे कितना हुआ, यहाँ पे 8000 हुआ, यहाँ पे आपका 12,500, यहाँ पे आपका 17,000, यहाँ पे आपके 25,000। तो जैसे देखिए जिस मार्क्स आपके कम होते जा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे मार्क्स कम होते जा रहे हैं, 592 तक आ गए, जैसे ही आपकी रैंक क्या होती जा रही है वो बढ़ती जा रही है, ठीक है। सो 592 से 582 तक के अगर आपके मार्क्स हैं तो आपकी रैंक क्या होगी, दैट इज 25,000 से लेके ये 30,000 तक की रैंक में आएगा। क्लियर? इसी तरीके से स्टूडेंट 582 से लेके 564 तक के अगर मार्क्स आते हैं तो उसकी कितनी रैंक है ये देख लीजिए, 3 लाख से लेके आपके सॉरी 30,000 से लेके कितनी हो गई ये 40,000 तक की हो गई।
इसी तरीके से अगर हम और ज़्यादा हमारे कम मार्क्स आए 548 तक पहुंच गए तो आपकी रैंक कितनी हो गई है, आपके 5000 तक की रैंक, सॉरी 50,000 तक की रैंक पहुंच गई। 548 से लेकिन और कम हुए तो आप देख सकते हैं इस तरीके से रैंक आपकी क्या होती जाएगी, वो बढ़ती जाएगी। एंड फाइनली अगर 312 से लेके 260 तक का यहाँ पे डेटा जो दिया है उसके अकॉर्डिंग कितनी पहुंच गई, 3 लाख से लेके 4 लाख तक की रैंक जो है वो जा सकती है। ठीक है, सो यहाँ पे 75,000, यहाँ पे आ गई 1 लाख, यहाँ पे आ गई 1.5 लाख। तो इस तरीके से आप देखेंगे 4 लाख तक की रैंक जाती है अगर आपके इतने रैंक स्कोर्स आते हैं। NEET में इतने स्कोर आए तो रैंक आप देख सकते हैं। ठीक है, सो बच्चों ये एक बेसिकली क्या है, आपके सामने एक डेटा है, आप आराम से इसको देख लीजिए कि ये आपके सामने कंप्लीट एक डेटा है, जिस डेटा के अकॉर्डिंग आपको ये पता चल जाएगा कि अकॉर्डिंग टू द मार्क्स आपकी कितनी रैंक आपके आती है या आ सकती है जो आ गई है। क्लियर? तो बच्चों इसी तरीके से हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। ठीक, नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे और भी ज़्यादा neet counselling से रिलेटेड और डिटेल जो हमारे बच्चों की क्वेरीज है उससे रिलेटेड हम नेक्स्ट वीडियो आपके लिए लेके आते हैं। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.